यादगार वो पल था दोस्तो जब सचीन तिंदूर करने एसीया कब 2012 में बंगलादेश के खिलाब सतक लगाया था ये भारत और बंगलादेश दुनों टीमों के लिए यादगार मैश था मीरपूर का वो मैदान जिसमें सचीन तिंदूर करने इतियास रचा था मीरपूर के इसी मैदान में साल 2012 में सचीन पाजी ने सतकों का सतक ठोका था और वो दुनिया में 100 सतक लगाने वाले पहले खिलाडी बन गए दोस्तो इस मैच की फुरी जानकारी जानने इस पले अगर आप इस वीडियों के लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो बेल आइकन को आन करना ना भूलना जिससे की आने वाले वीडियों का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे बता दे दोस्तों की मीरपूर के इस मैदान में सवा सतक पूरा करने के लिए सचीन ने 138 गेदों का सामना किया था जिसमें उन्होंने 12,4 और एक चक्के लगाये थे सचीन तिंदूलकर ने महर 17 साल की उन्हों में अपने करियर का पहला इंटरनेशनल सतक ठोका था और अगले दो दसक में वो 100 सतक लगाने वाले बल्लेवाज बन गए हैं सचीन तिंदूलकर भले ही सतकों का सतक ठोक कितिहास रचा हो लेकिन इस मैच में टीम इंडिया को हार का सामना करना पड़ा था इस मुकाबले में भारत ने 50 ओबर में मात्र 289 रन ही बना पाये थे जिसके जबाब में बंगला देश ने इस लच्छ को आखरी ओबर में पांच बिकेट खोकर हासिल कर लिया था इसलिए दोस्तों यह मैच इंडिया और बंगला देश के लिए यादगार मैच रहा था दोस्तों यादगार भरी वीडियो में बस इतना एक फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तक तक के लिए जैहिंद